हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का Ashish Singh लेक्चर्स के इस लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी तगड़ी धमाकेदार विधि सिखाने वाला हूं जिस विधि के बाद में ना नाइन्थ क्लास से लेकर के किसी भी क्लास के बच्चे को कभी भी रासायनिक समीकरण संतुलित करने में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या नहीं होगी। मैंने एक आईयूपीएसी नामकरण का ट्रिक वाला वीडियो बनाया था, आज उसके ऊपर एक मिलियन से ज़्यादा व्यूज़ हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को भी इतना प्यार मिलेगा कि इस तरह की विधियाँ सब तक पहुँचेंगी और ये वीडियो भी बहुत ही कम समय में अच्छे व्यूज़ लेगा, ये मेरी उम्मीद है। व्यूज़ का मतलब यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक इसको पहुंचाइएगा, क्योंकि ये वो विधि है जिसकी हेल्प से कोई भी बच्चा रासायनिक समीकरण को एकदम मक्खन अंदाज के अंदर मास्टर कर सकता है। किसी से भी पूछो ना जाकर के, सब यही कहते हैं हिट एंड ट्रायल है, हिट एंड ट्रायल है, हिट एंड ट्रायल है। हिट एंड ट्रायल जानते हो भाई, इसमें <clears throat> हाइड्रोजन कम है, आगे दो लगा दो, आगे तीन लगा दो, आगे चार लगा दो, मतलब हमें भचीड़े खाने पड़ते हैं अभिक्रिया के साथ में। मैं बिल्कुल सही शब्द काम में ले रहा हूँ, भचीड़े। हमारे मारवाड़ी में भचीड़े का मतलब होता है जैसे ये दीवार है, उस पर ज़्यादा बार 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 आप स्ट्राइक करते रहो, उसको भचीड़ा कहते हैं। तो बार बार समीकरण के साथ में भचीड़ा खाने की जरूरत नहीं है। आपके मन को हरने के लिए मैं लेकर के आ गया हूँ Manohar vidhi। साइंस में इसका कहीं रजिस्ट्रेशन नहीं है, Manohar vidhi जैसी कोई चीज़ साइंस में होती नहीं है। ये मैंने बनाई है आपको समझाने के लिए कि रासायनिक अभिक्रियाओं को किस प्रकार संतुलित किया जाता है। काफ़ी बुक्स वगैरह में इसका कॉन्टेक्स्ट मिल जाता है, उन सबको समराइज करके एक विधि आपके सामने लेकर के आया हूँ। शुरुआत करता हूँ। सभी को नमस्कार, राम राम, जय श्री सलाम वालेकुम, whichever you feel connected with, let's get started. बस एक बात का ध्यान रखना, अगर वीडियो पसंद आ जाए, इस विधि से आपकी कोई मदद होती हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। शुरू करते हैं। Manohar vidhi, क्या बात है, ध्यान से सुनिएगा, बहुत मजा आएगा। मनोहर में ही सब कुछ है, आपके मन को हरने वाली विधि लेकर के आया हूं। Manohar vidhi, <clears throat> मनोहर, मनोहर, Manohar vidhi क्या बोलती है, बहुत ध्यान समझिएगा, एक एक शब्द का पोस्टमार्टम करते हैं। ये कहती है सबसे पहले मेटल को बैलेंस करिए। किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को जब आप बैलेंस करने जा रहे हो, <clears throat> किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को बैलेंस करने की जरूरत क्यों पड़ती है, तो रासायनिक अभिक्रिया को बैलेंस करने की जरूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि हमने पढ़ा है द्रव्यमान संरक्षण का नियम। ना तो कभी द्रव्यमान को बनाया जा सकता है, ना द्रव्यमान को खत्म किया जा सकता है। इसीलिए उल्टे हाथ की तरफ, मतलब अभिकारक की तरफ जितने परमाणु हैं उतने ही अभिकारक से उत्पाद बनते वक्त रहने चाहिए। इसीलिए हम लोग अभिक्रिया को क्या करते हैं, संतुलित करते हैं। क्लास टेंथ में फर्स्ट चैप्टर में आपको पढ़ाया जाता है कि किस प्रकार अभिक्रिया को संतुलित किया जाता है। ठीक है, तो कारण समझ में आ गया, द्रव्यमान संरक्षण के नियम के कारण। लिखो कमेंट सेक्शन में, द्रव्यमान संरक्षण के नियम के कारण हम एक अभिक्रिया को बैलेंस करते हैं। तो Manohar vidhi में एम का मतलब है मेटल, सर्व सर्वप्रथम मेटल को आपको बैलेंस करना है। मेटल को बैलेंस करने के बाद अब आप जाएंगे आगे और अब आप बैलेंस करेंगे नॉन मेटल को।
अब ये मत बोलना सर हमें नहीं पता नॉन मेटल क्या होता है। मेटल का मतलब होता है धातु। सबसे पहले धातु को बैलेंस किया जाएगा, उसके बाद अधातु को बैलेंस किया जाएगा। तीसरी चीज है उसके बाद में ऑक्सीजन को बैलेंस किया जाएगा, ऑक्सीजन, उसके बाद हाइड्रोजन को बैलेंस किया जाएगा। और इस AR का मतलब पता है क्या है? इसका मतलब है आगे बढ़ते समय, आगे आगे बढ़ते समय पीछे रिपीट करना है। अब मैं समझाऊंगा इसका क्या मतलब है, आपको एक ही बार में खटाक से सब क्लियर हो जाएगा। मेरी बात बस सुनते जाओ। Manohar vidhi को याद रखना है। अभी के अभी कमेंट सेक्शन में ये विधि लिख जानी चाहिए, क्योंकि इतनी इंपॉर्टेंट विधि है कि इसके सहायता से आप किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को बैलेंस कर सकते हो। आपके मन को हरने वाली विधि लेकर के आया हूं, Manohar vidhi। तो Manohar vidhi क्या बोलती है? Manohar vidhi कहती है कि सबसे पहले मेटल को अर्थात धातु को बैलेंस करिए, उसके बाद वो कहती है कि अब आप नॉन मेटल को बैलेंस करिए। धातु बोले तो जैसे आपके सामने मैग्नीशियम आ गया, जिंक आ गया, कॉपर आ गया, इन सबको। अधातु बोले तो हाइड्रोजन हो गया, हाइड्रोजन की तो बात ही नहीं करनी खैर। अधातु बोले तो क्योंकि हाइड्रोजन आगे आ रहा है ना, अधातु का मतलब आपका जैसे कार्बन हो गया, ठीक है, इस टाइप के कुछ हैं वो आपके अधातु में आते हैं, उसको आप जो है पहले बैलेंस करोगे, इसके बाद में उसके बाद आप ऑक्सीजन को बैलेंस करोगे, फिर आप हाइड्रोजन को बैलेंस करोगे और आगे बढ़ते समय पीछे रिपीट करते हुए चलोगे। अब इसका क्या मतलब है, अभिक्रिया को बैलेंस करके दिखाऊंगा तब आपको समझ में आएगा। यहाँ तक का स्क्रीनशॉट आपने ले लिया है तो कमेंट सेक्शन में फटाफट से स्माइली वाली इमोजी सबसे पहले भेज दीजिए कि हाँ सर यहाँ तक का स्क्रीनशॉट ले लिया, ये चीज़ तो एकदम मक्खन हो गई है जो आपने हमें बताई है। और आप अगर दूसरे एग्जाम्पल पे जाना चाहें तो आप ध्यान रखें कि नॉन मेटल में बहुत सारी वैरायटियाँ आपके पास है। नॉन मेटल में आप चाहें तो कार्बन हो गया, सल्फर हो गया, है ना, क्लोरीन है, फ्लोरीन है, ये सब नॉन मेटल ही है। ठीक है, शुरू करें। चलो, Manohar vidhi याद रहेगी सबको। स्टार्ट करते हैं आपके सामने अभिक्रिया की बैलेंसिंग। सबसे पहली Manohar vidhi की सहायता से करेंगे। मनोहर, हिंदी इंग्लिश एक समान, जय माता दी। चलो करते हैं मनोहर। सबसे पहले मेटल को बैलेंस करना मुन्ना, तो इसके अंदर मेटल दिख रहा है आपको, उल्टे हाथ की तरफ देखो मैग्नीशियम मेटल है, सीधे हाथ की तरफ भी मैग्नीशियम मेटल है। एक बात कभी मत करना, देखो जैसे मान लो ये H2O है, अगर आप चाहते हो कि ऑक्सीजन को दुगना करना है तो आप 2 को आगे लगा सकते हो। बैलेंसिंग करते वक्त ना इस बात का ध्यान रखना पड़ता है कि अगर H2O में ऑक्सीजन को दुगना करना है तो 2 आप आगे लगा सकते हो। आप कभी भी ये नहीं कर सकते कि ऑक्सीजन को दुगना करना है तो हम एक काम करें, एक सेकंड, ऑक्सीजन को दुगना करना है तो आप ये कभी नहीं कर सकते।
कि हम O के आगे टू लगा दें, ये हो जाएगा महापाप केमिस्ट्री का, क्योंकि H2O को कहते हैं जल और H2O2 को कहते हैं हाइड्रोजन पर ऑक्साइड। तो अगर किसी भी परमाणु की संख्या को बढ़ाना घटाने का काम करना हो तो आप टू को या जो भी नंबर है उसको आगे लगाएँगे। एक बात का विशेष ध्यान रखें, इसके बाद में हाइड्रोजन कितने हो गए हैं वो पता लगाने का तरीका क्या है, ये इससे गुणा होगा तो दो गुणा दो हो गया चार, मतलब आपके पास है चार हाइड्रोजन। ऑक्सीजन का आगे कुछ नहीं लिखा मतलब वन है, तो वन टू से गुणा होगा, मतलब इसके अंदर है दो ऑक्सीजन। इस प्रकार से, ठीक है। मैं तो एकदम बेसिक से पढ़ा रहा हूँ बेटा, मुझे नहीं पता आप कौन सी क्लास के हो, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप जब इस वीडियो को देखने आए हो तो आप कोई भी हो सकते हो, इसलिए मेरे पढ़ाने की टेक्निक ये है कि हर बच्चे को समझ में आए। जैसे मान लो S two S O four है, इसमें मैंने आगे टू लगा दिया, तो अब स्थिति क्या बनी है, हाइड्रोजन आपके पास है कितने, दो दूनी चार, तो आपके पास है चार हाइड्रोजन। सल्फर कितने आपके पास, यहाँ पे एक लिखा है, तो दो एकम दो एकम दो <laughs> तो दो सल्फर है। ऑक्सीजन चार दूनी आठ, तो ऑक्सीजन कितने हो गए आपके पास, आठ ऑक्सीजन है। इस प्रकार से देखा जाता है। समझ में आ गया सबको, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। चलो इसकी बैलेंसिंग पे आते हैं। Manohar vidhi को यूज में करते हुए बैलेंसिंग करेंगे। Manohar vidhi क्या बोलती है, सबसे पहले मेटल को बैलेंस करो। यहाँ पे मैग्नीशियम है, वहां पे भी मैग्नीशियम है, एक मैग्नीशियम इधर है, एक मैग्नीशियम उधर है, बैलेंस है, कोई बात नहीं, बढ़िया। उसके बाद आप जाओ आगे, अब आगे बढ़ो, अब नॉन मेटल को बैलेंस करो। नॉन मेटल इसमें कोई दिख रहा है? नहीं दिख रहा, आगे बढ़ो। उसके बाद ऑक्सीजन को बैलेंस करो, इधर कितनी ऑक्सीजन है, दो, उधर कितनी ऑक्सीजन है, एक। अरे बाबा रे, इधर दो है उधर एक, ना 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 ये नहीं चलेगा, इधर दो है तो इधर भी दो होनी चाहिए। दो करने के लिए यहाँ पे दो लगाऊं कि आगे दो लगाऊं? आपको पता है ना यहाँ दो लगाना मना है, तो आप दो इधर लगाओगे, सही है। उसके बाद लास्ट के दो शब्दों पे ध्यान दो। लास्ट के दो शब्द हैं, आगे बढ़ते समय पीछे रिपीट करना है। कहने का मतलब आपने अभी ऑक्सीजन को बैलेंस किया तो ऑक्सीजन को बैलेंस करके वापस पीछे जाओ और देखो कि कहीं मेटल तो डिस्टर्ब नहीं हो गया, कहीं पे नॉन मेटल तो डिस्टर्ब नहीं हो गया। तो अभी अभी आपने ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए आगे दो लगाया, कम ऑन यार, अभी अभी आपने ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए आगे दो लगाया, तो चेक करो कहीं उससे धातु में तो गड़बड़ नहीं हो गई। पीछे आओ, आगे बढ़ने से पहले रिपीट करो, पीछे आओ, पीछे आकर के देखो मैग्नीशियम में डिस्टर्बेंस तो नहीं हुआ, हुआ है। यहाँ मैग्नीशियम एक है, अब यहाँ कितनी हो चुकी है, दो हो चुकी है। वापस से मैग्नीशियम को बैलेंस करने का समय आ गया है, फिर से आपको यहाँ पे दो लगाना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ के देखो, अब नॉन मेटल चेक करो वापस से, नॉन मेटल तो है ही नहीं, बात ही खत्म। ऑक्सीजन को चेक करो, दो इधर है, दो इधर है, ठीक है, बैलेंस है, बात खत्म। ये आपकी अभिक्रिया संपूर्ण रूपेण बैलेंस हो चुकी है। मजा आया कि नहीं आया? अगर आया मजा तो कमेंट सेक्शन में लिखो मजा।
कमेंट सेक्शन में अभी के अभी लिखो मजा, क्योंकि मजा नहीं आया तो फिर पढ़ने का क्या मतलब आपका, है ना। Manohar vidhi आपके मन को छूने वाली विधि है यार, इसको लेकर के खुश तो होना बनता है। चलो अगली अभी क्या बैलेंस करेंगे फटाफट। Let's have a look on this. What is this? This is C plus O two giving C O. Manohar, Manohar हर जगह लिख लेना है आपको। अरे क्या मस्त चीज बनाई है। मनोहर मेटल को बैलेंस करेंगे, मेटल इसमें है ही नहीं, आगे बढ़िए। मेटल के बाद में अब आपको नॉन मेटल बैलेंस करना है, अधातु ढूंढो, कार्बन है, बढ़िया, चेक करिए मुन्ना। लेफ्ट में कार्बन कितना है, एक, राइट में कार्बन कितना है, एक, बैलेंस है, आगे बढ़िए। उसके बाद आप बैलेंस करेंगे ऑक्सीजन, इधर है दो, उधर है एक, उसको बैलेंस करने के लिए आगे दो लगाइए। आगे बढ़ने से पहले रिपीट करना है, आगे बढ़ने से पहले रिपीट करना है, वापस से पीछे आओ, वापस चेक करो कि मेटल है ही नहीं। अब नॉन मेटल, नॉन मेटल कौन था, कार्बन। चेक करो कार्बन में गड़बड़ तो नहीं हुई, हाँ जी हो गई, इधर दो कार्बन है, इधर एक ही है, कार्बन को सेट करो। फिर वापस से आ गया आओ, ऑक्सीजन को देखो, क्या ऑक्सीजन में गड़बड़ हुई, नहीं, इधर भी दो उधर भी दो, अभिक्रिया संपूर्ण रूपेण बैलेंस है। That's it, Manohar vidhi काम करती है। प्रैक्टिस करवाऊंगा ना, Manohar vidhi में मन लग जाएगा आपका। फटाफट कमेंट करके बताएं कि Manohar vidhi आपको कैसी लग रही है। हाँ जी, अब बिल्कुल ध्यान से देखिएगा क्योंकि Manohar vidhi में आपके मन को छूने वाली विधि है। अगला इसी विधि से अगला क्वेश्चन करने जा रहे हैं, दिल दे दीजिएगा इसको अपना। मनोहर, क्या सर कैसी बातें करते हो, दिल तो हम दे चुके हैं। मनोहर, मनोहर, आजकल के बच्चे ना टेंथ क्लास में आके अपना दिल दे देते हैं। मनोहर, दिल ठीक से विकसित नहीं होता उससे पहले तो उसको दे देते हैं, फिर अर्ध विकसित दिल लेके घूमते रहते हैं। <laughs> खैर चलो, तो मनोहर की बात करते हैं। मनोहर का मतलब क्या है? मनोहर का मतलब है सबसे पहले मेटल को बैलेंस करना है। मेटल ढूंढो, क्या कोई मेटल है इसमें? बिल्कुल है। कौन है? मैग्नीशियम। यहां कितनी मैग्नीशियम है? कितनी मैग्नीशियम है सांभा? तीन मैग्नीशियम है। तो तीन मैग्नीशियम इधर है, यहां तो एक ही है, तो यहां कर दीजिए तीन। सभी को बधाई। आगे बढ़ते हैं। अब नॉन मेटल को बैलेंस करिए। कौन है नॉन मेटल आपके नजर में? नाइट्रोजन। कितने नाइट्रोजन है इधर? दो। इधर कितना है? एक। दो कर दो रे सांभा। आगे बढ़ो। अब एक चीज और करनी है, आगे बढ़ने से पहले रिपीट करके देखना है। आपने नॉन मेटल को बैलेंस किया, कहीं उसके चक्कर में मेटल तो डिस्टर्ब नहीं हो गया, तो आपने नॉन मेटल को बैलेंस किया, मेटल चेक कर लो एक बार, तीन एम जी इधर, तीन एम जी इधर, मतलब बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते वक्त पीछे चेक करना पड़ता है कि आगे कुछ करने से पीछे वाले स्टेप पे कोई गड़बड़ हुई कि नहीं हुई। यही लास्ट के दो शब्दों का मतलब है। ठीक है सांभा, आगे बढ़े। अब उसके बाद ऑक्सीजन को चेक करेंगे। ऑक्सीजन किधर है तू? ये रही। कितनी है ऑक्सीजन यहाँ पे? एक। इधर कितनी है? तीन दूनी छह, तो छह ऑक्सीजन है, यहाँ पे एक ही है, तो यहाँ पे आपको छह लगाना पड़ेगा। आगे बढ़ने से पहले रिपीट करो, पीछे जाकर के देखो क्या मेटल डिस्टर्ब हुआ या नॉन मेटल डिस्टर्ब हुआ। चेक करते हैं। एम जी थ्री है, एम जी अभी भी थ्री है, एन दो है, एन अभी भी दो है। इसका मतलब मेटल पे किसी भी प्रकार का कोई भी फर्क नहीं पड़ा। ये बहुत खुशी की बात है, ये बहुत ही जबरदस्त और अच्छी बात है। ठीक है, ऐसे नॉन मेटल भी डिस्टर्ब नहीं हुआ। आगे बढ़ते हैं, अब बैलेंस करेंगे हाइड्रोजन। चेक करो इधर कितनी हाइड्रोजन है, छह दूनी बारह, यहाँ कितनी हाइड्रोजन है, तीन दूनी छह, छह प्लस छह बारह। ठीक है, Manohar vidhi में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है प्यारे बच्चों? वापस से एक बार आपकी नज़रों के सामने पूरी विधि को फिर से करके बताता हूँ, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, हम तो क्वेश्चन करवा देते हैं पर बच्चे को अगर समझ में नहीं आता है तो फिर हमारा भी दिल दुखता है, क्योंकि एक टीचर का उद्देश्य ये होता है कि अगर उसने कोई टॉपिक पढ़ाया है तो हर बच्चे को समझ में आना चाहिए ना, आना चाहिए ना। वही बात है बच्चों, ध्यान से देखेंगे सभी बच्चे एकदम पूरे अटेंशन के साथ। Manohar vidhi में सबसे पहले मेटल को बैलेंस करते हैं। यहाँ तीन है, यहाँ पे एक ही है, सबसे पहले मैंने तीन लगा दिया। आगे बढ़ते हैं, नॉन मेटल को बैलेंस करते हैं। नॉन मेटल में नाइट्रोजन है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है, मैंने दो लगा दिया। आगे बढ़ने से पहले पीछे आकर के जरा चेक कर लो, आगे मैदान पीछे सपाट नहीं होना चाहिए। आगे जा रहे हो पीछे का चेक करते हुए चलो। तो आगे आप जा रहे हो, आपने देखा नॉन मेटल मैंने बैलेंस कर दिया, उससे कहीं मेटल को तो डिस्टर्बेंस नहीं हुई, तो मेटल तीन थे, यहां भी तीन है, ऑल गुड। आगे बढ़े।